Welcome back to my channel, this is me Ranjan Singh. Friends, you are watching englishtak और आज basic english का Part 2 है। फ्रेंड्स, जो भी लोग basic english की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए for your kind information I just want to tell you, आज ये मैं noun का एक लेक्चर लेकर के आया हूँ, that is extremely important. जो noun होता है इसका मतलब होता है संज्ञा, और आपने स्कूल लाइफ में जी भर के रट्टा मारा है, मुझे पता है कि noun is the name of a person, animal, place और अ थिंग। लो रट्टा मार करके, लो रट्टा मार करके भाई, बट ये रियल लाइफ में ना कहीं समझ में कुछ नहीं आने वाला है। नाउ ये noun का डेफिनेशन हर स्कूल में पढ़ाया जाता है, हर बच्चों को रटाया जाता है कि noun is the name of a person, animal, place और थिंग। किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान या भाव विचारों के नामों को संज्ञा कहते हैं। बट ये रियल लाइफ में कहीं काम नहीं आने वाला है। या फिर उसे उन्हें रटाया जाता है कि noun is a naming words. Noun क्या है, जिस किसी चीज़ का नाम है उसे noun कहते हैं। बट आज मैं आपको जो बताने वाला हूँ ये ए, एक ही लाइन में कहते हैं ना, पूरे ब्रह्मास्त्र के तरह काम करेगा। एक ही लाइन में पूरे लाइफ टाइम के लिए आपके मेमोरी में सेव हो जाएगा। वो ये है कि the thing that we can see और फील कॉल्ड noun, जिसे हम देख सकते हैं या महसूस कर सकते हैं उसे हम संज्ञा कहते हैं, उसे हम noun कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब समझ में आ गया कि मैं क्या कह रहा हूँ। पूरी इस दुनिया में जितनी भी चीज़ आपको दिखाई दे रहा है सब कुछ noun है। आप मुझे एक भी ऐसी चीज़ बता दो जो noun नहीं है। Complete world is a noun, जिसे हम देख सकते हैं और महसूस कर सकते हैं उसे संज्ञा कहते हैं। यही डेफिनेशन है। इसके अलावा आपको कुछ भी रटने की ज़रूरत नहीं है। आज के बाद आप कभी भूलना मत कि noun किसे कहते हैं। The thing that we can see और फील कॉल्ड noun. तो ये है ओरिजिनल डेफिनेशन फ्रेंड्स, है ना। The thing that we can see और फील कॉल्ड noun, जिसे हम देख सकते हैं या महसूस कर सकते हैं उसे हम संज्ञा कहते हैं। Did you understand, got it? तो ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं नेक्स्ट आपको बताने वाला हूं कि noun के कितने टाइप्स होते हैं, राइट। अब फ्रेंड्स noun के जो टाइप होते हैं, मेनली noun दो ही प्रकार के होते हैं, इसके अलावा कुछ होता नहीं है। noun दो ही प्रकार के होते हैं, बट दुनिया की कोई भी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हो वहाँ noun के क्वेश्चन आना तय है। वहाँ जब तक आप noun के क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करोगे तो इंग्लिश में आपका बेड़ा पार होने वाला नहीं है। That is my personal experience that I am going to share with you guys. अब देखो जो noun है, यहाँ noun दो प्रकार के हैं, कौन कौन से हैं? पहला है countable noun और दूसरा है uncountable noun. अब देखते हैं countable noun किसे कहते हैं। आप countable noun को समझने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है। ये काउंटेबल दो वर्ड से बना हुआ है, एक है C O U N T count और दूसरा है एबल, ठीक है, काउंट प्लस एबल। और एबल का मतलब होता है के योग्य, ठीक है, और उसमें जुड़ा हुआ है काउंट, और काउंट का मतलब होता है गिनती। जो गिनती के योग्य होगा उसको काउंटेबल बोलेंगे, जैसे ईटेबल। तो एबल का मतलब होता है के योग्य, तो जिसमें एबल लगा हुआ है ना, तो उस सबको आप समझ जाओगे रीजनेबल, है ना, काउंटेबल, अनकाउंटेबल, ईटेबल, तो सब में वही वही कंसेप्ट काम करेगा। जैसे ईटेबल जो खाने योग्य है वो ईटेबल है, काउंटेबल जो गिनती के योग्य है काउंटेबल, ठीक है फ्रेंड्स। अब countable noun दो प्रकार के हैं, होते हैं। countable noun दो प्रकार के होते हैं, एक है एस सी एन, दूसरा है पी सी एन। अब आपको समझ में नहीं आएगा कि एस सी एन क्या होता है, पी सी एन क्या होता है। वेट गाइज, एग्जैक्टली कभी-कभी जब हमें पता नहीं चलता है तो हमें इंतज़ार करना ज़रूरी होता है। अब देखो एस सी एन का मतलब होता है सिंगुलर countable noun, ठीक है, और पी सी एन का मतलब होता है प्लूरल countable noun, ठीक है। तो सिंगुलर countable noun और प्लूरल countable noun कैसे क्या होता है बताता हूँ। देखो जैसे बुक है तो बुक मतलब होता है किताब, और यहाँ होता है बुक्स, तो ये हो गया किताबें। बॉय, बॉयज, गर्ल, गर्ल्स। अब देखो सिंगुलर countable noun और प्लूरल countable noun में आ, आ, क्या है, सबसे बड़ा जो अंतर है, सबसे बड़ा जो डिफरेंसेस है वो एक ही डिफरेंस है। सिंगुलर countable noun में हमें 100% पता होता है कि कोई भी चीज़ एक होगा। जैसे अगर किसी ने बोला कि बुक ला करके दो, तो आप निश्चित रूप से क्या करेंगे, बुक यानी एक किताब ला करके देंगे। अब कोई आपको कहेगा कि आ, पेन दो, तो पेन मतलब एक पेन की बात हो रही है, ठीक है, समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ। जैसे किसी ने कहा हाउस, तो हाउस का मतलब हुआ एक घर, ठीक है। अब वहाँ कह देगा हाउसेज तो कंफ्यूज हो जाएगा, जब तक उसके बारे में एग्जैक्ट डिटेल नहीं पता चलेगा तो कैसे पता चलेगा। अब देखो किताब, मैंने बोला बुक, बुक का मतलब एक किताब, और बुक्स कंफ्यूज हो गया, इंसान कंफ्यूज हो जाएगा क्योंकि यहाँ प्लूरल countable noun है। जब तक उस विषय में जानकारी नहीं होगी ना तब तक हम पता ही नहीं लगा सकते कितनी है वो संख्या, तो उसके, उसके लिए हमें पता करना होता है। तो अब मैं जो आपको बता रहा हूँ, जो सिंगुलर countable noun है और प्लूरल countable noun है, उसमें डिफरेंस क्या है। इसमें निश्चित रूप से कोई भी चीज़ निश्चित रूप से एक होगा, ठीक है, बट प्लूरल countable noun में एक नहीं होगा, वो दस भी हो सकता है, बीस भी हो सकता है, एक हज़ार भी हो सकता है, वो उस सिचुएशन पर डिपेंड कर रहा है कि जिस चीज़ के बारे में हम जानकारी ले रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो यही एक डिफरेंस है, इसके अलावा और कोई डिफरेंस नहीं है। अब मैं uncountable noun के बारे में बताने जा रहा हूं। uncountable noun का मतलब हुआ जिसकी गिनती नहीं किया जा सकता है, ये जैसे कि वाटर। अब वाटर की गिनती आप नहीं कर सकते, वाटर मीन्स होता है पानी, पानी तो सब हम नदी में पानी है, गिनती कर सकते हो क्या? समंदर में पानी है, गिनती कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते ना, तो जिसकी गिनती नहीं कर सकते हैं that is called uncountable noun, ठीक है। नॉलेज, गोल्ड, राइस, ये सब uncountable noun है, इसकी गिनती नहीं की जा सकती है। अब मैं एक बात बता रहा हूँ, यहाँ एक money, M O N E Y, money, money भी uncountable noun है माय फ्रेंड्स। आपको ये सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि मनी जो है uncountable noun है। बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता है कि मनी, जैसे मनी का मतलब क्या होता है, पैसा, लेकिन आप अधूरा जानकारी है ये, अधूरा जानकारी। मनी का मतलब पैसा नहीं होता है, मनी का मतलब होता है प्रॉपर्टी, संपत्ति, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो कि, जैसे आप, आपको लगता होगा कि अरे पैसे को तो हम गिनती कर सकते हैं, मनी को तो हम गिनती कर सकते हैं, तुम्हारे पास कितने पैसे हैं, पर मनी का मतलब होता है ओवरऑल जो संपत्ति है आपकी, तो आपके पास कितनी संपत्ति है आपको पता है क्या? नहीं ना, क्योंकि आपकी आंखें भी आपकी प्रॉपर्टी है, यो मनी है, आपके जो शरीर के एक एक अंग आपका मनी है, तो उसकी गिनती नहीं हम कर सकते, इसीलिए इसको हम अनकाउंटेबल के कैटेगरी में रखते हैं। समझ में आ रहा है आपको? तो अब इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें या फिर अपने नोटबुक में नोट करें।
अब फ्रेंड्स noun का जो ये पार्ट है, जो countable noun और uncountable noun, इसी में आपको पांच प्रकार के noun सीखने को मिलेगा। कैसे? तो जो countable noun है ना, उसके अंतर्गत ये आते हैं प्रॉपर noun, जो जिसको हम कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा, कॉमन noun, फिर है कलेक्टिव noun, इधर अनकाउंटेबल में आ जाता है मटेरियल noun और एब्स्ट्रैक्ट noun. अब देखो इसमें जो है प्रॉपर noun यानी व्यक्तिवाचक संज्ञा, जैसे व्यक्तिवाचक संज्ञा में कैसे हो जाएगा, इंदौर हो गया, दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, रंजन हो गया, अमित हो गया, राधा हो गई, ये सब क्या है, व्यक्तिवाचक संज्ञा, किसी व्यक्ति विशेष का नाम है। अब एक कॉमन noun, कॉमन noun जो सबके लिए कॉमन है, जैसे कि बॉय, तो बॉय का मतलब है कि दुनिया के सारे लड़के, ठीक है ना, उसके उसके लिए हो गया। गर्ल्स, दुनिया की सारी लड़कियां, तो ये क्या है, कॉमन noun हो गया। सिटी, इंदौर भी हो गया, मुंबई भी हो गया, दिल्ली हो गया, सिटी यानी सभी शहर। अब है कलेक्टिव noun यानी जैसे समूहवाचक, समूह ये क्लास हो गया, ठीक है, ऐसे टीम हो गया, ये सब जो है सो क्या है आपका कलेक्टिव noun है। अब है मटेरियल noun, मटेरियल noun जैसे हो गया गोल्ड हो गया, है ना, आयरन हो गया, है ना, ईटीसी। एब्स्ट्रैक्ट noun यानी भाववाचक, जैसे वर्चू हो गया, लव हो गया। अब इस लव पे ज़्यादा फोकस आप लोग करते हैं, बट मैं आपको बता दूं फॉर your kind information, ये सारी चीज़ें जो हैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसके अलावा noun का मैंने पूरे डिटेल में पढ़ाया है, noun का पूरे डिटेल में मैंने पढ़ाया है, वहाँ आप मेरे उस वीडियो को देखना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, noun के मैंने पूरे पढ़ाए भी है और साथ में क्वेश्चन भी करवाए हैं। वहाँ से अगर आपने पूरे क्वेश्चन कर लिए तो दुनिया का कोई भी क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर पाओगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you so much, keep watching englishtak and stay home, be safe. आप अपने घर पे रहें और सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।